सर्दियों का मौसम था सुभा का वक्त चारों और कोहरा ही कोहरा एक शेर का बच्चा हा सिमट कर गोल मटोल बना जामुन के पेड़ के नीचे सोया हुआ था इधर भालू साहब सैर पर निकल तो आए थे लेकिन पच्चता रहे थे तभी उनकी नजर जामुन के पेड़ के नीचे पड़ी आखे पहलाई अकल दोडाई अहा फुटबॉल सोचा चलो इससे खेल कर कुछ गर्मे हासिल की जाए आव देखा ना ताव भालू जी ने पैर से उच्छाल दिया शेर के बच्चे को हडबडी में शेर का बच्चा दहाडा और फिर पेड की एक डाल पकड़ ली मगर डाल छूट गई भालू साहब जल्दी ही मामला समझ गए पच्चता है लेकिन अगले हिपपल दोड़ कर फुर्ती से दोनों हाथ बढ़ाए और शेर के बच्चे को लपक लिया अरे ये क्या शेर का बच्चा फिर से उच्छालने के लिए कह रहा था और एक बार फिर भालू दादा ने उच्छाला दो बार तीन बार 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 यही होने लगा शेर के बच्चे को उच्छने में मज़ा आ रहा था परन्तू भालू थक कर परेशान हो गया था किस आफ़त में आफ़जा बार भी बार उच्छालते ही भालू ने घर की ओर दोड लगाई और गायब हो गया अब की बार शेर का बच्चा ध्राम से जमीन पर आ गया डाल भी तूट गई तभी माली वहां आया और शेर के बच्चे पर बरस पड़ा डाल तोड़ दी पेड की प्लाव हर जाना शेर के बच्चे ने कहा जरा ठीक तो हो लूँ माली ने कहा ठीक है मैं अभी आता हूँ माली के वहां से जाते ही शेर का बच्चा भी नौ दो ग्यारा हो लिया उसने सोचा जान बच्ची तो लाखों पाए झाल झाल